Hello everyone, इस वीडियो में देख लेते हैं tech mahindra. तो स्टॉक का प्राइस 1240 के अराउंड चल रहा है और आज स्टॉक में थोड़ा ड्रॉप देखने को मिला है। वैसे तो देखा जाए सुबह IT sector अच्छा चला था, इन्फोसिस वगैरह अच्छी रैली थी, बट कहीं ना कहीं IT sector pressurise हो गया थोड़ी सेलिंग की वजह से और उसी की वजह से निफ्टी भी डाउन हुआ है। यही रीज़न रहा है कि सारे ही IT के स्टॉक्स में आज सेलिंग देखने को मिल रही है कहीं ना कहीं। तो क्विकली स्टॉक का चार्ट देख लेते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करिए और लाइक करना मत भूलिएगा। तो चार्ट में ऐसा देख रहे होगे कि स्टॉक पे मैंने कुछ ट्रेंड लाइंस मार्क करे हैं और वहीं उन्हीं ट्रेंड लाइन से स्टॉक को एज सच रिवर्सल्स देखने को मिले हैं। ये रिवर्सल अभी आप देखोगे 1275 के लेवल तक स्टॉक गया है, वहाँ से रिवर्सल देखने को मिला है। Because same reversal पहले भी स्टॉक को इसी लेवल से मिला था और अगर यहाँ से रिवर्सल अभी थोड़ा सा है फ़िलहाल के लिए तो ये सपोर्ट ले सकता है एक 1200 के अराउंड। Because आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हो कि स्टॉक ने जब भागना शुरू किया 1085 से 1085 से और स्टॉक 1275 के अराउंड आ गया, तो ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का स्टॉक ने कहीं ना कहीं एक अपवर्ड मोमेंटम दिखाया है। तो अब जाहिर सी बात है कि जब इतना बड़ा मोमेंटम स्टॉक कहीं दिखा देता है 20% का, तो कोई भी स्टॉक होगा तो अब वो एक थोड़ा कंसोलिडेशन करके अपना बेस ज़रूर बनाएगा और जब उसका बेस बन जाएगा फॉर अ वीक तब वो ऊपर जाएगा। तो ये आप देखोगे जो इसका इन्फी का चार्ट है वहाँ भी सिमिलर चल रहा है और अब मेजॉरिटी ऑफ the charts देखोगे IT sector के तो सिमिलर ही चल रहे हैं जो बहुत टाइम से कंसोलिडेशन कर रहे थे। Because अब वो एक बेस बनाएंगे, रैली हो गई है, अब रैली के बाद बेस बनाने का टाइम है। तो जब तक बेस बनेगा उसके बाद ये फिर रैली दिखाएंगे, तो फिर ये 200 पॉइंट के अराउंड फिर tech m फिर से भागेगा। IT का सेक्टर का चार्ट देख लो आप, CNX IT, तो वो भी आप पाओगे कि अभी स्टॉक एक ऐसे मोमेंटम पे है जहां वो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और डेली TF पे, और अभी वो जब तक वहाँ पे एक बेस नहीं बना लेता कंसोलिडेट करके, तो आप देखोगे IT sector अभी थोड़ा रेजिस्टेंस फेस करेगा थोड़ा, फिर ये निकलेगा जब इसका बेस तैयार हो जाएगा। एज सच चार्ट ईजी है, चार्ट में कुछ है नहीं। tech m के बहुत टाइम से नीचे वाली रो में इसका एक चैनल बन के रखा था और यहीं पे कंसोलिडेशन कर रहा था। और ये वीकली TF है, अभी स्टॉक ने वीकली TF पे मैंने लास्ट वीडियो बनाया था उसमें ऑलरेडी बता ही चुका था कि स्टॉक वीकली TF पे आगे निकलेगा, अपने टारगेट्स मैच होते हुए दिख रहे हैं वो कि स्टॉक आगे निकला है वीकली TF पे और अभी स्टॉक ऊपर की तरफ ही मोमेंटम बनाए, कंसोलिडेशन करेगा फिर निकलेगा। तो पैनिक होने की ऐसा सच बात नहीं है। IT sector अच्छा खासा उठ रहा है, रिजल्ट्स भी अच्छे ही आ रहे हैं IT sector में मेजॉरिटी ऑफ the companies के, तो ये स्टॉक जाने वाला है। विप्रो भी अच्छा चल रहा है, TCS भी देखोगे आप वो भी अच्छा चल रहा है, तो tech m भी अच्छा परफॉर्म करेगा। एज सच वॉल्यूम्स पर नज़र डालो आप तो वीकली TF में वॉल्यूम बहुत अच्छे आ रहे हैं, ग्रीनरी हो रखी है पूरी, तो कहीं ना कहीं अब स्टॉक में मोमेंटम आ चुका है। थोड़ा कंसोलिडेशन के बाद आपको स्टॉक 20% के रिटर्न फिर दिखाएगा आगे की तरफ। तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.